दोस्तों, नई दिल्ली में स्थित अफगानिस्तान के एम्बेसी पर ताला लगने वाला है। जी हां दोस्तों, वो बंद हो जाएगा और इसके बंद होने के पीछे अफगान एम्बेसी ने मोदी सरकार पर निशाने लगाए हैं। मोदी सरकार पर काफी दोष भी लगाए हैं। भारत को साफ-साफ कहा गया है कि आपके वजह से ये एम्बेसी बंद हो रहा है। पर दोस्तों, इसके अंदर कुछ और कहानी है, कुछ इंटरनल politics है जो हम जानेंगे, जिस वजह से ये एम्बेसी बंद हुई है। और अंत में मैं आपसे पूछूंगा, आखिरकार भारत को क्या करना चाहिए था, किस फैक्शन को सपोर्ट करना था, ये आप मुझे बताइएगा और फिर आप बताइएगा सरकार का फैसला सही है या गलत है। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं दोस्तों, न्यूज में कवर किया गया है किस प्रकार से भारत में हर मीडिया में कवर हो रहा है, सिर्फ भारत ही नहीं विदेश में भी कवर हो रहा है, यूएस से लेके ऑस्ट्रेलियन मीडिया तक, कि भाई नई दिल्ली में अफगानिस्तान का जो एम्बेसी था वो बंद हो जाएगा। तो हुआ क्या है आपको आइए बताता हूं। दोस्तों, Afghanistan Embassy जो भारत में है, उन्होंने सरकार को चिट्ठी लिखी है और इन्फॉर्म किया है कि भाई जो हमारा एम्बेसी है, we are forced to close it down, मतलब हम मजबूर हो गए हैं इसे बंद करने के लिए, due to lack of resources, क्योंकि हमारे पास संसाधन नहीं थे इस एम्बेसी को चलाने के लिए। तो ये तो उन्होंने साफ-साफ कहा। और इसके आगे देखिए, blamed the Indian government for not supporting it despite several requests. जो भारत सरकार है, जिसको मीडिया में मोदी सरकार कहते हैं, तो जो भारत सरकार है अगर हम उनकी बात करें तो उस पर दास उन्होंने सामने से निशाने लगाए हैं और कहा है कि देखिए कई बार हमने हमसे गुजारिश की कि आप एम्बेसी को सपोर्ट कीजिए, लेकिन उन्होंने सपोर्ट नहीं किया और हम मजबूर होके इसको बंद कर रहे हैं, ऐसा उन्होंने कहा है। अब दोस्तों इसके पहले आगे बढ़े, आपको पहले एम्बेसी के बारे में बता देता हूं, क्योंकि आप ये समझेंगे तभी वहां की इंटरनल politics समझ पाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पे आप जो तस्वीर में देख रहे हैं ये है एम्बेसी के एम्बेसडर फरीद मामुंजाई। अब फरीद मामुंजाई अगर आप देखें तो अशरफ घानी गवर्नमेंट के दौरान इनको अपॉइंट किया गया था, और यानी कि प्रीवियस अफगान रिजीम जो हुआ करता था taliban टेक ओवर के पहले, उस गवर्नमेंट ने इनको अपॉइंट किया था। लेकिन आपको मालूम है 15 अगस्त 2021 क्या होता है, taliban टेक ओवर हो जाता है अफगानिस्तान में। जो रूलिंग रिजीम थी सब देश छोड़ के भाग जाते हैं और taliban टेक ओवर कर लेता है। लेकिन जो एम्बेसडर है मामुंजाई वो तब से कंटिन्यू कर रहे हैं। एम्बेसी आज भी वो प्रीवियस अफगान रिजीम वाले ही चला रहे हैं। और कमाल की बात क्या है, ये खुद एम्बेसी में रहते नहीं हैं। अगर आप मामुंजाई की ही बात करें, ऐसी कहानी है इनकी कि ये लंदन गए थे, क्योंकि इनका परिवार तो भाई लंदन में रहता है। अब देखिए अफगानिस्तान रिजीम की जो खासियत थी, ये रिजीम यूएस के द्वारा इस्टेब्लिश किया गया था। They were not elected but largely selected.
तो एम्बेसी वगैरह हर जगह ऑफिशियल्स जो कॉन्टैक्ट वाले हाई प्रोफाइल लोग थे वही जाके वहां रहा करते थे। They were all of them, सबके सब बहुत ही इन्फ्लुएंशियल लोग हुआ करते थे। तो इनको भी भारत भेजा गया था, इनकी भी फैमिली लंदन वगैरह में रहती है, बीच बीच में लंदन जाया करते थे। अब क्या हुआ, ये वापस गए थे लंदन कुछ दिनों पहले, कुछ महीनों पहले अपने परिवार से मिलने। फिर जब वापस भारत आए तो एम्बेसी में गए, क्या हालचाल जरा देख के तो आए, सब कोई क्या कर रहे हैं। जैसे ही अंदर जा रहे थे, जो दरबान था उनको घुसने नहीं दिया। ऐसी कहानी है कि एम्बेसी में इनको एंट्री नहीं मिली। क्यों नहीं मिली अभी बताऊंगा, पर इससे पहले जानिए तो एम्बेसडर ममुनजाई तब से भारत में है ही नहीं। और सिर्फ यही नहीं, कई डिप्लोमेट जो afghanistan Embassy में थे वो तीसरे देशों में भाग गए। कोई फ्रांस चला गया तो कोई यूएस चला गया, कोई कनाडा चला गया, अलग-अलग देशों में जाके बस गए हैं। तो एम्बेसी बस अब बिल्डिंग खड़ी है, कुछ ऑफिशियल जरूर यहां पर रहते हैं जिनका कॉन्टैक्ट वगैरह नहीं था, वो बच गए यहाँ पे। अब समझिए क्या हुआ। अब दोस्तों एम्बेसी के अंदर टेंशन सिमर करने शुरू कर गए। तो हुआ क्या दोस्तों, पहले तो ऑलरेडी आपको मालूम है मामुनजाई अपॉइंट किए गए थे। उन्हीं दिनों में अगर आप देखें तो कादिर शाह, इनको जो आप तस्वीर में देख रहे हैं ये है कादिर शाह। कादिर शाह अगर आप देखें तो इनको अपॉइंट किया जाता है ट्रेड काउंसिलर। उस एम्बेसी में एक ऑफिशियल होते हैं जो कि काम करते हैं। फिर होता यूं है दोस्तों, जैसे ही आपको मालूम है taliban टेक ओवर हो जाता है और उसके बाद ये कह देते हैं कि भाई मैं अब से इस अफगान एम्बेसी का एम्बेसडर हूं, मामुनजई नहीं है, मैं हूं। और taliban से पूछा जाता है कि ऐसा इंडिया में हो रहा है, आप क्या कह रहे हैं, आपका कौन है ऑफिशियल एम्बेसडर? तो वो कहते हैं हाँ हाँ हमारा एम्बेसडर यही है, कादिर शाह है। और अप्रैल मई में इसी प्रकार का पावर स्ट्रगल देखने मिलता है। हालांकि taliban कहता है कि नहीं ये अपॉइंट किया गया है, लेकिन एम्बेसी में आज भी दो फैक्शन है और इसकी कुछ पकड़ है हाई ऑफिशियल्स में। तो एम्बेसी से जो ऑफिशियल लेटर आता है उसमें कहते हैं कि नहीं नहीं नहीं, किसी ने मामुनजई को रिप्लेस करके इनको एम्बेसी नहीं, एम्बेसडर नहीं बनाया है, हमारे एम्बेसडर आज भी अगर आप देखें तो मामुनजई ही हैं। अब दोस्तों यहां पे आप एक बात समझिए, जो लोअर ब्यूरोक्रेसी है इस afghanistan Embassy की, वो अगर आप देखें तो वो इसके सपोर्ट में है। क्यों होगी आप जरा सोचिए। लोअर ब्यूरोक्रेसी में वो लोग हैं, they are not very influential people, है ना, सिक्योरिटी वगैरह ये सारी चीजें जो देख रहे हैं। तो ये अपनी एलिजेंस किसके साथ करना चाहेंगे? जाहिर सी बात है taliban के साथ, क्योंकि उनका तो वही देश है। बाकी ये जो हायर ब्यूरोक्रेसी के लोग हैं इनके पास बहुत ऑप्शन है, फ्रांस अमेरिका कहीं भी चले जाएंगे। तो जो कागज वगैरह सरकाते हैं, लिखा पढ़ी करते हैं, पेपर पुशिंग करते हैं, जो हायर ब्यूरोक्रेसी के लोग हैं, जो ऑफिशियल लेटर में स्टैंप मारने की क्षमता रखते हैं एम्बेसी में बैठ के, वो कहते हैं कि नहीं यही है एम्बेसडर। लेकिन लोअर ब्यूरोक्रेसी कहती है नहीं, taliban वाला ही है हमारा एम्बेसडर। तो अब आप समझ पा रहे हैं क्या हो रहा है यहाँ पे। तो अब फाइनली क्या हो गया है, एम्बेसी ने कह दिया भाई हम तो बंद कर देंगे। क्यों कर देंगे बंद, आपको पहले बता देता हूं। तो दोस्तों यहां पे इंडिया को कुछ कंप्लेन्स किए गए हैं। पहला कंप्लेन है अपर ब्यूरोक्रेसी कर रही है। क्या कर रही है? हम काम नहीं कर पा रहे जब से इंडिया ने काबुल में अपना एम्बेसी ओपन कर दिया है। इंडिया ने कब से अफगान इन्वेजन होता है, taliban इन्वेजन क्या रादर रिजीम चेंज होता है, taliban रिजीम आती है, और उसके बाद अगर आप देखें तो इंडिया फाइनली वापस से काबुल में अपना एम्बेसी रीओपन करता है taliban के साथ काफी नेगोशिएशन के बाद। एम्बेसी फुल फ्लो में काम तो नहीं कर रहा है, लेकिन हाँ कुछ ऑफिशियल्स वहां मौजूद हैं, तो वो रीओपन हो जाता है। और उसके बाद से Afghanistan Embassy का कहना है इनका कि हमको ऐसा लगता है मानो जैसे सुपरसीड कर गए, कर दिया गया हो। अब आप डायरेक्टली taliban में बात कर रहे हैं, उनके साथ बात कर रहे हैं, हमारा तो कोई रोल ही नहीं रह गया ना, आपने हमको तो सुपरसीड कर दिया, हमको आपने सरपास कर दिया। तो वो यही कह रहे हैं कि Afghanistan Embassy को वो डिप्लोमेटिक फ्रेंडली कंसिडरेशंस एलोकेट ही नहीं किए गए। आप हमारे देश में जाके एम्बेसी खोलते हैं और हमसे बात भी नहीं करते, हमसे पूछते भी नहीं। इस बात को लेके वो बड़ा परेशान है। दूसरी बात समझिए, Afghanistan Embassy ने मेंशन किया कि जो इंडिया और अफगानिस्तान के बाद में रिलेशन है वो पहले की जैसा गर्म जोशी से भरा और मजबूत नहीं है। तीसरी बात सुनिए, उनका कहना है जो अफगान स्टूडेंट्स हैं उनको आपने छोड़ दिया, उनका वीजा प्रोसेस नहीं किया। और यहाँ पे स्पेशली उनका कहना है कि जो महिलाएं थी, जो बच्चियां थी, जिनको एक टाइम में पढ़ाई करने के लिए मिलता था, अब वो इस प्रकार से बुरके के अंदर जा चुकी हैं, पढ़ाई वगैरह से कहीं ना कहीं इनके जो हक थे वो खत्म हो गए और इंडिया कुछ नहीं कर रहा। उनका कहना है इंडिया इनको वीजा दे और इंडिया बुला ले, तो ये नहीं हो पा रहा। इस बात को भी लेके उन्होंने इंडिया से नाराजगी जताई है। इसके सिवा अगर आप देखें तो उनका कहना है अफगानिस्तान डिप्लोमेटिक मिशन जो न्यू दिल्ली में है वो इंडियन गवर्नमेंट के मदद के बिना फंक्शन नहीं कर पाएगा। अब दोस्तों हुआ क्या है, इंडिया नहीं चाह रहा जो रूलिंग taliban रिजीम है उनको कहीं से भी इंडिया क्या करे, नाराज करे, क्योंकि हमारा ऑलरेडी taliban दोस्तों कहीं ना कहीं इस वक्त अगर आप देखें तो पाकिस्तान के साथ उसके प्रॉब्लम्स चल रहे हैं, और एक तरीके से आप देखें तो हमारे लिए फायदेमंद है कि taliban पाकिस्तान को एक फ्रंट पे एंगेज करके रखा है, तो हमारे लिए तो खुशी की बात है। तो हम तो चाहेंगे कि हम इसी taliban के साथ एंगेज करें। End of the day they are the ones who are calling shots as well, वही हैं जो कि पोजीशन ऑफ पावर में बैठे हुए हैं। ये सब तो क्या है, इन सबको अगर हम इनकी बात करें जो यहाँ पे आप देख रहे हैं, ये सब तो अलग-अलग देशों में अपना रहते हैं, वहीं पर छुट्टियां मनाते हैं। They are the influential elites जो अलग-अलग देशों में रहते हैं। इनको क्या हो रहा है देश में खास लेना देना ना पहले था ना अभी है। ये बस और बस आप समझ लीजिए पावर सुन के आ जाते हैं। तो इस वक्त taliban के पास है पावर, वही सब कुछ कर रहा है, तो इंडिया चाहेगा कि उसके रिप्रेजेंटेटिव से ही हमारी जो रिलेशन है मजबूत हो। तो इस वक्त अगर हम उस ज्योग्राफी की बात करें तो इन लोगों के हाथ में ज्यादा कुछ रह नहीं गया है। अगर हमको इनको नाराज करने से बेहतर इनको नाराज करना उतना बुरा ऑप्शन नहीं है कंपेयर टू taliban में जो बैठे हुए लोग हैं उनको नाराज करना। तो इसलिए हम वीजा भी प्रोसेस नहीं कर रहे। जाहिर सी बात है, इन्होंने कहा कि आप वीजा प्रोसेस नहीं कर रहे ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स पे, अरे हम वीजा प्रोसेस कर देंगे इन महिलाओं का, इन बच्चियों का, तो कहीं ना कहीं वो taliban रिजीम नाराज हो जाएगा। हम क्यों चाहें इस वक्त उसको नाराज करना, है ना। दुनिया में इतने सारे बाकी देश भी तो हैं जो कि सो कॉल्ड अपने आप को ह्यूमन राइट्स के रखवाले कहते हैं, वो क्यों नहीं करते? उनकी पहली जिम्मेदारी। इसके सिवा ऑलरेडी इंटरनल politics भी हमारा बहुत ज्यादा इस वक्त अगर आप देखें तो माइग्रेंट्स को लेके प्रो माइग्रेंट तो है नहीं, तो इसलिए कोई भी सरकार नहीं चाहेगी। दूसरी बात, सरकार सपोर्ट नहीं कर रही, इनके पास पैसा ही नहीं है। taliban इनको पैसा देना बंद कर दिया एम्बेसी रन करने के लिए। ये कहते थे कि इंडिया पैसा दे, अब इंडिया क्यों दे पैसा जब तुम्हारा कुछ काम ही नहीं है, हमको वहां पे कुछ काम करवाना भी है अगर अफगानिस्तान में, तो तुम्हारी पहुंच ही नहीं है, तो तुम हमारे लिए किस काम के हो कि हम तुमको सपोर्ट करें। तो दोस्तों इन सब के मद्देनजर फाइनली भारत ने क्या किया, बोला बंद करना है कर लो भाई, taliban के कुछ लोग आएंगे जो कि इनडायरेक्टली इसको चलाएंगे, और नहीं तो हमारा ऑलरेडी एम्बेसडर मौजूद है काबुल में, हमको आवश्यकता ही नहीं है कि तुम्हारी एम्बेसी यहाँ पे रहे, ऑलरेडी काबुल में है, उनको बोलेंगे वो आपके लीडर से बात करेंगे, तो हमारा काम तो हो जाएगा, हमें कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर अब अगर आप समझें तो दोस्तों एक बात देखने लायक क्या हुई है इसके बाद से अगर आप देखें तो तीन अफगान डिप्लोमेट्स जो अभी एम्बेसी में एम्बेसी में थे, मतलब टॉप डिप्लोमेट्स की बात हो रही है, अनवर सदात, इसके सिवा अगर आप देखें तो सहार है और तीसरा मोसा नाइमी है। इनमें से पहले दो तो कह दिए हैं कि हम फ्रांस जा रहे हैं, शायद मोसा नाइमी रहने वाले हैं, और जितने भी इंडियन स्टाफ थे उस एम्बेसी में जो काम करते थे उन लोगों को एक दिन में ही हटा दिया गया है ना, विदाउट नोटिस उनको हटा दिया गया और उनको मिशन में घुसने भी नहीं दिया गया अचानक से। तो दोस्तों ये सब पूरी कहानी है। अब मैं आपसे पूछता हूं, यहाँ पे आपको क्या लगता है, जो मोदी सरकार या फिर भारत सरकार ने जो फैसला लिया, क्या आप उससे सहमत हैं या फिर भारत सरकार को कुछ और करना चाहिए था और बेहतर तरीके से? आपके मन में क्या है कमेंट में जरूर बताइएगा। बाकी इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। bharat samvad आप लोगों का अपना चैनल है, प्लीज मेक श्योर इसको सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुंचाएं, इस चैनल को भी शेयर करें।